डेली कनेडियन न्यूज बुलिटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी मैं हूँ कौकत फारू की सबसे पहसे चामल करेंगे नियूस हैडलाइन्स कैनेडा में आम इंतखाबाद, ट्रूडू एक बार फिर जीत गए, अकलिती हुकूमत बनाई जाएगी विफाकी इंतखाबात में जीत, शेयर की तक्रीर के दौरान ट्रूडू ने तक्रीर शुरू कर दी, जिसने तमाम नेटवर्स की तवज़ा समेच ली एलेक्शन के रोज वोटर्स को जाली कॉल्स मौसूल हुई है, एलेक्शन के एक दिन बाद वोटिंग का कहा गया है एसनसी लेविलियन तनाज़े पर लिबरल क्रॉकस से निकाले जाने वाली जोडी विलसन ने आजाद उमीदवार की हैसित से कामयाबी हासिद कर ली कैनेड़ा में इंतखाबाद के दौरान कई हलकों में खलाफ तवक को नताई सामने आए, बड़े बड़े रहनुमाओं को शिकस्त का सामना करना पड़ा जापान में नए बाशान नारोहितों की तक्रीब इताज़ पोशी का इने कात किया गया जिसके बाद अब नारोहितों बकाइदा तक्त नशीन हो गए अमरीकी सदेर डॉनल्ड ट्रम्प ने रानी सरगर्मियों के रद्धे अमल में एक बार फिर हमले की धामकी देडा ली हैटलाइंस आपने जानी खबरों के तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बाद करेंगे How you can send about your future we invite you to consider option Canada I'm a former player immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada We can help you and loved ones back home live the Canadian dream Do it once, do it right Swami Kashi Guru Ji का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं Swami Kashi Guru Ji से राप्ता कीजिए 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough विफाकी वजीर मजबी अमूर नूरुलहकादरी का कहना है कि मुजाकरात के जरीए बहतरी की उमीद है पाकिस्तान के लिए जो बहतर होगा वो ही एकदाम करेंगे इंतजामी मौमलात, इंतजामी अपने तोर पर तैय करती है अजादी मार्च के हवाले से सुबाई हकूमत की अलग और मरकसी हकूमत की अलग हिकमत अमली है मजीद चानेंगे इस रिपोर्ट में वफाकी वजेर मजबी अमूर weights partner नॵर लखक चारी का कहना है कि मौलाना है वजजुर रह्मान समचदार इनसान है वो बन गली की तरफ नहीं ज़ाएंगे मेरिया से बात करते हुए वजीर मजबी अमूर नूरुलहकादरी का कहना था कि जे यू आई फे से अचानक मुजाकरात मुल्तवी करने की वज़ा रहबर कमीटी से राई लेना थी मौलाना फद्जुरह्मान ने रहबर कमीटी से राई की घर से बादशीत मुलती भी कराई और उपोजिशन की रहबर कमीटी के रहबर भी मौलाना फद्जुरह्मान खुद है नुरुलुक कादरी का कियाना था कि फज्जुरहमान समझदार इंसान है वो बंकरली की तरफ नहीं चुआएंगे हमें उमीद है धरने की नौबत नहीं आएगी और मुजाकरा के जरी बहतरी की उमीद है पाकिस्तान के लिए जो बहतर होगा वो ही एकदाम करेंगे इंतिसामी मौामलात इंतिसामी अपने तौर पर तैय करती है अजादी मार्च के हवाले से सुभाई हुकूमत की अलग और मरकजी हुकूमत की अलग हिकमते अमली है ओपोजिशन को धरने की ने कंटेनर फरहाम करने के वादे के सवाल पर विफाकी वजीर ने मुस्कूराते हुए कहा किस कंटेनर्स को जंग लग गया वो अब जंगालूद हो चुका है कुछ बात कर लेते हैं खेल के मैदान से खबर शामल करेंगे आपको बताएं मिस बाउल हक का कहना है कि दौर ए और ऑस्ट्रेलिया के लिए टीमों को इंतखाब करते हुए कारकरदगी को मद्दे नजर रखा गया एमाश चाजाद शुय मलिक और मुहमद हफीज समेर किसी के लिए दर्वा से बंद नहीं है हैट कोच और चीफ सेलेक्टर मिस बाउल हक का कहना है कि दौर ए और ऑस्ट्रेलिया के लिए टीमों का इंतखाब करते हुए कारकरदगी को मद्दे नजर रखा गया लहुर में प्रेस कौनफरंस के दौरान मिस बाउल हक ने कहा कि उस्मान खादिर की वाइड बॉल से कारकरदगी अच्छी है और उन्हें बिग बैश का तजर्बा भी है इस नहीं उन्हें मुन्तखिब किया गया है और उन्हें शदाब के बिक अप पके तौर पर रखा गया है शदाब खान की फॉर्म और अक्शन पर काम हो रहा है जिसमे बहतरी आ रही है एक सवाल के जवाब में मिजबा उल्हक का कहना था कियाना था कियमा श्यजाद, श्यब मलिक और मौमद हफीज समेथ किसी के लिए दर्वाजे बन नहीं है और शर्जीर को अभी क्लब किर्किट खेलने की जौसत में ली है आगे चल कर उनका मौमना देखेंगे रहातली सेलेक्शन के बहुत करीब थे लेकिन हमारे पास एक और प्रेसर साथ ले जाने की गुंजाईश नहीं थी कैनेडा से खबर शामल कर लेते हैं आपको बताए कैनेडा के आम इंतखाबात में वजीर आसम जस्टिन टूडो की जमात लिबरल पार्टी ने नुमाया कामया भी हासल कर ली ताहम वो अकलिती हुकूमत बना सकेंगे टूडो ने इतिमात का मुझाहरा करने पर आवाम का शुक्रिया आदा किया है मजीद जाने के इस रिपोर्ट में कैनेडा के आम इंतखाबात में वजीर आसम जस्टिन टूडो की जमात लिबरल पार्टी ने नुमाया कामया भी हासल कर ली ताहम वो अकलिती हुकूमत बना सकेंगे कैनेडा में जॉर्नल एलेक्शन हुए जिसमें दो बड़ी जमातों लिबरल पार्टी और कंसरवेटिव के दरम्यान कांटे का मुकाबला हुआ आखरी इतलात के मुताबिक जस्टिन टूडो की जमात ने 338 में से 156 नशिस्ते हासल की जबके उनकी हरीव कंसरवेटिव पार्टी 121 नशिस्तों के साथ दूसे नंबर पर है जॉस्टिन टूडो ने इत्मात का मुझारा करने पर अवाम का शुक्रिया आदा करते हुए कहा के कैनेडा के अवाम ने तरक्की पसंद एजंडे के हक में वोड़ दिये अकसरियती हुकुमत बनाने के लिए किसी भी जमात को 338 के आवान बे 170 नशिस्ते दरकार है इसलिए रिबलर पार्टी को हुकुमत साजी के लिए कम नशिस्ते हासल करने वाली दीगर छोटी जमात उपर इनिसार करना होगा अमरीकी सदर डानल्ड ट्राम्ब ने जस्टिन ट्रूडो को वाज़ी कामयावी पर मुबारक बाद देते हुए कहा कि जबरदस्त और सखत मुकाबले के बाद कामयावी पर मुबारक बाद पेश करता हूँ आपने कैनेडा की खिद्मत की है और मैं अमरीका और कैनेडा की तरक्य के लिए आपके साथ मिलकर काम करने के लिए तयार हूँ कुछ बात करेंगे एंडियो शेयर की तक्रीर के दौरान ट्रूडो अचानक पोडियम पर आए और अपनी तक्रीर शुरू कर के सब की तवज्जा समेट लिए टूडो ने ऐसा उस दौरान किया जब उनके स्यासी हरीफ एंडियो शेयर को तक्रीर शुरू किये चन मिनट ही हुए थे मजीद जानते हैं सिर्पोर्ट में जस्टिन टूडो एक बार पिर कैनेडा के वजीर आसम बन गए है एंडियो शेयर की तक्रीर के दौरान टूडो अचानक पोडियम पर आए और अपनी तक्रीर शुरू करके सब की तवज्जा समेट लिए टूडो ने ऐसा तौरान किया जब उनके सियासी हरीफ एंडियो शेयर को तक्रीर शुरू किये चन्द मिनट ही हुए थे कज़वेटिव रानुमा एंडियो शेर रीजना में अपने कारकुनों से खताब कर रहे थे इस दोरान जब टूडो ने तक्रीश शुरू की तो तमाम टीवी चैनल मॉन्ट्रियाल में टूडो पर स्विच हुए जो कौम से खताब कर रहे थे टूडो ने अपनी एहलिया और अपने बच्चों से महबत का ऐलान करते हुए आखास किया पिर उन्हों ने अमले और अज़ाकारों की तारीफ की जन्होंने लिबरल्स को अकलती हुकूमत जीतने में मदब की टूडो ने कहा कि आपने मेरे दोस्तों ने किया आप सब को मुबारक हो अपनी तक्रीर में टूडो ने सब के लिए हुकूमत करने का वादात भी किया उन्हों ने कहा कि हम किसी के लिए मुश्किलात नहीं बलके सब के लिए खुशाली चाहते हैं उनकी तक्रीर खतम होने क जिसमें लिबरोस ने 20 निशिसने गवा दी उससे ये जाहर होता है कि कंजरवेटिव ने उन्हें मुतासर किया है NDP रहनुमा जगमीज सिंग ने भी जीद पर टूडो को मुबारक बाद दी उनका कहना था कि उन्होंने टूडो से कहा था कि NDP उन वादों की तक्मील के लिए कोशा रहेगी जिन पर उन्होंने इंतिखाबी महिम चलाई थी उन्होंने कहा कि इस इंतिखाबात का सिल्फाते कोई रहनुमा यह पाची नहीं है किसी भी इंतिखाब का सिल्फाते कैनेड़ा की आवाम को होना चाहिए कैनेडियन्स ने आज रात एक वाज़े पैगाम भेजा है कि वो एक ऐसी हुकुमत चाते हैं जो उनके लिए काम करें ना कि दौलत मंद और ताकत पर लोगों के लिए कुछ बात करेंगे एलेक्शन कैनेड़ा की एक तर्जमान के मताबक क्यूबिक नोवा स्कोचिया और न्यू बंस वीक से जाली रोबो कॉल्स की इतला मौसूल हुई थी बदीश बिए खौणि कैनेड़ा की जानेड़ के नोवा स्कोचिया नू बंस वीक से जाली रोबो कॉल्स की इतला मौसूल हुई थी उनका कहना था कि جानबूच कर लोगों को एलेशिन के हवाले से गुमराह करना गेर कनुनी है केनिडा स्ट्रॉंग एंड प्राउड नामी इदारे के एक डिरेक्टर क्रिस रिसल के मताबिक रोबो कॉल्स एक गलती थी उनका कहना था कि वेंडर्स को इतवार के रोज जब कॉलें बंद करने को कहा गया था तो उन्होंने बंद कर दी थी ताहम चंद कॉल्स एलेक्शन के दिन खुली रह गई थी उन्होंने कहा कि जिन लोगों को गलती से कॉल गई उन्हें दुबारा कॉल करके गलती को दुरूस कर लिया गया है कुछ बात करेंगे जोडी विल्सन रेबोल वैंकुवर ग्रीन विल्ड के आजाद रुटने पारलिमेंट की हैसे से ओटावा में वापस आ रहे हैं जिसमें लिबरल एकलिती हुकुमत होने का इमकान है वजी चौनेंगे इस रिपोर्ट में जोडी विल्सन रेबोल वैंकुवर ग्रीन विल्ड के आजाद रुटने पारलिमेंट की हैसे से ओटावा में वापस आ रही है जिसमें लिबरल एकलिती हुकुमत होने का इमकान है विल्सन मजमे से खताब करते हुए उनका कहना था कि वैंकोवर ग्रीनविल के नौ मंदखब अजाद उमीबार की हैसे से यहां खड़े होने पर मुझे बहुत खुशी है उन्होंने 30 वी सत वोटों के साथ लिबरल तलेब नूर महम्मद और कंसरवेटिज जैक सेगल को असानी से शकस दी विल्सन डेबोल टूडों की कुज़िश्टा काविना में आहम फराइस सरंजाब दे रही थी जब उन्हें एसनसी लवीलियन मौमलिस के सबब अटॉनी जनल का ओदा चोड़ना पड़ा और उन्हें लिबरल कौकस से निकाल दिया गया था कैनडा में 2019 के विफाकी इंतखाबात में चन्ध हैरत अंगेस नताई सामने आए बड़े बड़े बुर्ज गिर गए आहम विजारत अपर ब्राजमान रहने वाले बड़े बड़े रहनुमाओं को शिकस्त का सामना करना पड़ा मजीद हैवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में केनदा में 2019 के विफाकी इंतखाबात में चन्ध हैरत अंगेस नताई सामने आए हैं बड़े बड़े बुर्ज किर गए अहम विजारत अपर ब्राजमान रहने वाले बड़े बड़े रहनुमाओं को शिकस्त का सामना करना पड़ा दरीना लिबरल जो सब से पहले 1974 में पारलिमेंट के लिए मुन्तखिब हुए थे और हाल ही में वजीर अवामी तहाफूस की हैसे से ख़दमात अंजाम दे रहे थे अपनी रीजना वासा काना की निश्रस को कंसरवेटिव मारिकल कुर्म के हातों हार गए गोडेल 1993 से इस हलके की नुमाइंदगी कर रहे हैं पीपल्स पार्टी ऑफ कैनेडा के रानुमा मैक्सम बरनेर को अब्यूस में अपनी निश्रस कंसरवेटिव रिचिड लेहौकिस के हातों खोना पड़ी साबी कंसरवेटिव रानुमा को 13 साल तक स्टीफन हॉर्पर की खाबीना का हिस्सा रहे और उन्हें इस हलके के 13 साल तक नुमाइंदगी की लिबरल रानुमा और उलम्पिक गोल्ड मेडिलिस्ट एडम वेन के हातों कंसरवेटिव पार्टी की रानुमा लीजा राइट को मिल्टिन ओंटेरियों में शिकस का सामना करना पड़ा लिबरल पार्टी के आहम रानुमा अमरजीत सोही जो 2015 में मुन्दखिब हुए और खुदरती वसाल के वजीर के तौर पर खिद्मा सर अन्जाम दी उन्हें मिल्टिन में कंसरवेटिव रानुमा से शिकस का सामना करना पड़ा जपान में बाशा नारोहीतो की तक्रीब टाज पोशी की गई जहां बाशा को ताज पहना आया गया है तक्रीब का आगास इंतहाई पुर्टपाक हुआ जापनी शेहन जान नारोहितों की ताज़ पोशी की तक्रीब हुई जिसमें पाकिस्तान के सदर डॉक्टर आरिफ अलवी समेट 180 मुमाले के सरबराहन शरीक हुए तफसिलात के मताबिक जापन में नए बाश़ नारोहितों की तक्रीब ताज़ पोशी का है निकाद किया गया जिसके बाद अब नारोहितों बकाएदा तख्त नशीन हो गया तक्रीब में सदर मुम्लिका तारिफ पल्वी समेट 180 मुमाले के सरबराहन शरीक हुए गयर मुल्की खबरसाइदारे के मताबिक जापन में बाश़ नारोहितों की तक्रीब ताज़ पोशी की गई जहां बाश़ को ताज़ पहना दिया गया है तक्रीब का गास इंतहाई पुर्त पाक हुआ 85 साला जपानी बाश़ एकोहितों ने अपरेल में तबियत की खराबी की वज़ज़ से तक्षोड़ा था जिसके बाद वली एहद नारोहितों ने यकम्माई को नए बाश़ की जिम्मिलारियां समाल ली थी शेहनशा को तक्ष छोड़ने की कानूनी अजाज़त उस वक्त मिली जब उन्हों ने कहा कि वो अपनी उमर और गिर्टी हुई सेहत की वज़ज़ से अपना किरदार ने बाने के काबल नहीं रहे अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रम्प ने एरान को खबरदार किया कि अगर हाला आथ ऐसे हुए और एकदाम जरूरी हुआ तो अगर हाला आथ ऐसे हुए और एकदामाज जरूरी हुए तो एरान पर हमले से गुरेस नहीं करेंगे गेर मुलकी खबरसाइदारे के मताबिक सदर टरॉम्प का अपने धंकी आमेज बयान में कहना था कि तहरान हुकुमत ने अगर मजबूर किया तो हमला कर देंगे और जंग के लिए भी तैयार है उन्हों ने कहा कि अमरीका के पास दुनिया की सबसे मजबूत असकरी ताकत मौजूद है किसी भी जारित की सूरत में एरान से जंग करने में गुरेस नहीं करेंगे ट्रॉम्प का कहना है कि एरान पर हमले का हुकुम खुद दूँगा मुस्तक्बिल में मजब सकत पाबंदिया भी आईट की जाएंगी 20 सितंबर को ट्रॉम्प ने एरान के मरकजी बैंक और कौमी तरक्याती फंड पर पाबंदिया आईट की थी इसे के साथ ही टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए लेखते रहें टैक टीवी